Hello everyone, I am Mohit Bhatia और आज हम लोग बहुत इंटरेस्टिंग एंड बहुत इंपॉर्टेंट अपडेट के साथ आ गए हैं भाई। 17 जुलाई को जब IIT के एडमिशन से eligibility criteria में एक बहुत बड़ा चेंज लाया गया था कि भाई बस ट्वेल्व में पास होना है, ना ज़रूरत है कि भाई टॉप 20 परसेंटाइल में होना होगा या फिर ना ज़रूरत है 75 परसेंटेज मार्क्स आने का बोर्ड में। तब सवाल उठा था कि भाई NITs के लिए, IIITs के लिए क्या होगा। 23 जुलाई को वापस एक ट्वीट आया है भाई आ, हम लोग के एच आर डी मिनिस्टर द्वारा। ही सेड कि भाई अब बस ट्वेल्व में पास होने का ज़रूरत है, जितनों को भी टेक्निकल इंस्टीट्यूट्स में एडमिशन लेना है जो भी सेंट्रल फंडेड है, मतलब CFTIs, मतलब सेंट्रल फंडेड टेक्निकल इंस्टीट्यूट्स या फिर गवर्नमेंट फंडेड टेक्निकल इंस्टीट्यूट्स जी एफ टी आईज, बस एक ही क्राइटेरिया बचा है कि भाई सारे सब्जेक्ट में अपने को पास होकर एक पासिंग सर्टिफिकेट चाहिए जहाँ पे कोई भी कंपार्ट या फिर कोई भी बैकलॉग ना हो। ठीक है, NEET के लिए कोई अपडेट नहीं आया है ऐसा। NEET के लिए अब अपडेट आने कुछ एक्सपेक्टेशन रख भी नहीं रहे भाई। रिक्वायरमेंट था क्या NEET का, 50% लाना होता है पीसीबी के कॉम्बिनेशन में, और वो जो वो भी जनरल के लिए ऑब्वियसली 40% होता है S C S T and O B C के लिए, 45% होता है पी डब्ल्यू डी के लिए, जो भी हो, और बस सब में पास होना होता है। कुछ ज़्यादा एक्सपेक्ट हम लोग कर भी नहीं रहे वहाँ पे। यहाँ पर भी काफ़ी रिलैक्स कर दिया गया है। सितंबर में एग्जाम होने का बात हो रहा है भाई। अब हम लोग जानते हैं कि एग्जाम हो सकता है कि उसमें भी कुछ डेट्स चेंजेस हो, बट अगेन अपने एंड पे अपने मेहनत करते हैं। जो बच्चे ड्रॉप किए हैं यार इस साल, जिनको एक और मौका मिल रहा है और टाइम मिल रहा है ना, अपने परसेंटाइल पर थोड़ा ध्यान दो भाई। NITs के लिए मैं हमेशा बोलता हूँ भाई 99 परसेंटाइल का एम रखो, सारे ऊपर के NITs मिलेंगे। जैसे 99 परसेंटाइल या 98 परसेंटाइल क्रॉस करते हो ना, हम लोग ऊपर के 10-12 हज़ार के रैंक में घुसते हैं, तो हम लोग को अपॉर्चुनिटीज़ बढ़ती है भाई। दम लगा दो यार, मौका मिल रहा है, इससे अच्छा और ऑप्शन मिलेगा नहीं। कीप वॉचिंग, कुछ भी और पूछना है पूछना भाई। You can put down your doubt in the comment section, will try to answer them as soon as was possible. ठीक है, लग जाओ यार, थैंक यू.